हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका एजुकेटर अमित गौड़ और आज हम बात करेंगे five kingdom system of classification के बारे में। इससे पहले लास्ट लेक्चर में हमने जो डिस्कस किया था वो था थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ। अगर आप में से किसी ने भी वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर के चैनल पर देख लीजिएगा। चलिए कंटिन्यू करते हैं। It was proposed by R H Whittaker in 1969। ठीक है, जो five kingdom system of classification वो आर एच व्हिटेकर ने कब दिया था? 1969 में दिया था। इसके बारे में हम थोड़ा सा पहले और भी डिस्कस कर चुके हैं। फर्स्ट जो इस चैप्टर की फर्स्ट वीडियो थी बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन नाम से, उसमें भी डिस्कस किया है इसको। यहाँ पर थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो व्हिटेकर ने जो क्राइटेरिया फॉलो किया था इस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बनाने के लिए, वो क्राइटेरिया चार थे। नंबर फर्स्ट जिस पे आता है कि कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ सेल स्ट्रक्चर, यानी जो सेल का जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह का है, यानी ऑर्गेनिजम्स को ऑर्गेनाइज करने से पहले उन्होंने सेल के स्ट्रक्चर पर बहुत ध्यान दिया। और सेल आप जानती हो दो ही तरह की होती हैं, एक तो प्रोकैरियोटिक, दूसरा यूकैरियोटिक। तो जब इनको ऑर्गेनाइज किया, ग्रुपिंग की जब इनकी, तो उन्होंने यहाँ पर इन दो सेल्स को डिफ्रेंशिएट किया, उनमें देखा कि कौन सी, कौन से ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोटिक हैं, कौन से ऑर्गेनिजम्स यूकैरियोटिक हैं। नंबर सेकंड जो आता है वो है कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स बॉडी, यानी जो ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी कितनी कॉम्प्लेक्स है, उसमें कौन-कौन से लेवल हैं, क्या बॉडी सेलुलर लेवल की है, टिश्यू लेवल की है, या फिर ऑर्गन लेवल की है, ऑर्गन सिस्टम लेवल की है। तो इस, ये कॉम्प्लेक्सिटी उसमें ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर आता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्राइटेरिया था मोड ऑफ ऑब्टेनिंग न्यूट्रिशन, यानी जो ऑर्गेनिज्म है वो अपना न्यूट्रिशन किस तरीके से लेता है, क्या वो ऑटोट्रॉफिक है या फिर वो हेट्रोट्रॉफिक है, सेप्रोफाइटिक है, पैरासाइटिक है, ये सारे इसके अंदर उन्होंने जानने की कोशिश की या इस सब क्राइटेरिया को वहाँ पर फॉलो किया। उसके बाद नेक्स्ट नंबर फोर आता है फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एक चीज़ और देखी गई इनको ऑर्गेनाइज करने के दौरान कि जो ऑर्गेनिज्म है वो सिंपल है कि कॉम्प्लेक्स हैं। सिंपल होंगे तो कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स जो होते हैं वो सिंपल से ही इवॉल्व हुए हैं, तो उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, इसको वहाँ पर फॉलो किया गया। तो चार यहाँ पर क्राइटेरियाज के अकॉर्डिंग ये पूरा किंगडम, सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बनाया गया है।
जो कि पाँच किंगडम्स में डिवाइड किया गया है। नंबर फर्स्ट आता है Monera, second Protista, third Fungi, fourth Plantae and fifth Animalia. ठीक है, Monera kingdom के अंदर आपका सबसे सिंपल ऑर्गेनिजम्स आते हैं। उसके बाद प्रोटिस्टा में, प्रोटिस्टा और फंजाई, प्लांटी और एनिमलिया, ये चार कंप्लीटली यूकैरियोटिक हैं और Monera completely prokaryotic है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। अब हम इसमें आगे Monera kingdom को पूरी तरह से डिस्कस करेंगे। ठीक है, kingdom Monera, Monera मोनोज से बना है जिसका मीन होता है सिंगल, यानी ये सभी सिंगल सेल, सेल से बने, यानी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। इंक्लूड्स प्रोकैरियोट्स और सभी प्रोकैरियोटिक होते हैं, यानी इनकी जो सेल स्ट्रक्चर है वो प्रोकैरियोटिक होती है। So also known as Prokaryota. Kingdom Monera को प्रोकैरियोटा भी बोला जाता है क्योंकि सभी प्रोकैरियोट्स होते हैं इसमें। अब अगर हम इनके करैक्टरिस्टिक्स की बात करें तो सबसे पहला करैक्टरिस्टिक की बात आती है कि lack of nuclear membrane. Monera kingdom के जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती, यानी इनके पास well developed well organised nucleus ना हो, नहीं होता है, बल्कि फॉल्स न्यूक्लियस होता है। ठीक है, ऐसा न्यूक्लियस जिसके न्यूक्लियर मटेरियल के चारों तरफ कोई भी बॉल ना हो, किसी तरह की मेम्ब्रेन ना हो, कोई कवरिंग ना हो, ठीक है, उसको कहेंगे हम false nucleus. Next number second आता है डिवॉइड ऑफ प्लास्टिड्स। इनमें प्लास्टिड्स भी नहीं पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया कॉन्ड्रिया भी नहीं पाया जाता है, एडवांस फ्लैजिला भी नहीं पाया जाता है। बहुत ही सिंपल टाइप का फ्लैजिला पाया जाता है, एडवांस नहीं होता है, बहुत ही सिंपल होता है, सिंगल स्टैंडर्ड होता है। नंबर थर्ड पॉइंट आता है टिपिकली यूनिसेलुलर होते हैं सभी। यूनिसेलुलर की बात हम पहले ही कर चुके हैं कि सिंगल, मोनोज का मतलब होता है सिंगल। ठीक है, नेक्स्ट नंबर फोर्थ आता है nutrition is absorptive but some are photosynthetic और कीमोसिंथेटिक। न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्टिव टाइप का होता है बट कुछ जो होते हैं वो फोटोसिंथेटिक होते हैं या फिर कीमोसिंथेटिक होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात आती है reproduction is asexual by fission और बडिंग। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है या तो फिजन के द्वारा या फिर बडिंग के द्वारा। फिर अगर हम इनके मूवमेंट की बात करें तो नॉन मोटाइल होते हैं, कुछ नॉन मोटाइल होते हैं और जो मोटाइल होते हैं वो सिंपली किससे, फ्लैजिला के द्वारा या फिर ग्लाइडिंग मोशन के द्वारा मूवमेंट करते हैं। ठीक है, फ्लैजिला एक तरह की आउटर एक्स्ट्रा सेलुलर बॉडी होती है जो उनको मूवमेंट में हेल्प करती है। फ्लैजिला एक तरह से व्हिप लाइक मोशन करता है, जैसे घोड़े का जो को मारने के लिए चाबुक का इस्तेमाल किया जाता है उस तरह का मोशन होता है। इस तरह से मतलब आगे पीछे होना, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से। ठीक है, तो इस तरह का मोशन करेगा तो एक मूवमेंट होगा, लोकोमोशन होगा जो भी मोनेरेंस होंगे उनमें, और इस तरह से वो एक जगह से दूसरी जगह पर मूव कर पाती हैं।
नेक्स्ट आता है most of bear are rigid cell wall. Monera के किंगडम के ऑर्गेनिजम्स में क्या सेल वॉल पाई जाती है, ठीक है। अब आगे यहाँ पर थोड़ा सा बात करें तो Monera kingdom को फिर दो अलग डिविजन्स में डिवाइड कर दिया गया है। मेन टू ग्रुप्स हैं इसके अंदर, पहला आता है you bacteria, दूसरा आर्की बैक्टीरिया, ठीक है। You bacteria को ट्रू बैक्टीरिया भी बोलते हैं और आर्की बैक्टीरिया होते हैं वो सबसे सिंपल, सबसे एंशियंट टाइम में इवॉल्व हुए बैक्टीरियाज हैं, बहुत ही सिंपल हैं। और you bacteria यानी जो ट्रू बैक्टीरिया है उनसे इनका जो स्ट्रक्चर होता है या इनकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो बहुत ही अलग होती है। You bacteria को फिर हेट्रोट्रॉपिक ऑटोट्रॉपिक में डिवाइड किया गया है। फिर उसके बाद ऑटोट्रॉपिक जो होते हैं वो कीमो ऑटोट्रॉप्स होते हैं और फोटो ऑटोट्रॉप्स होते हैं। उसके बाद आता है आर्की बैक्टीरिया के बाद, तो ये इसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं, halophiles, thermo acidophiles and methanogens, ठीक है। चलिए आगे और थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं पहले आर्की बैक्टीरिया के बारे में। आर्की बैक्टीरिया के बारे में और ज़्यादा अच्छे समझने के लिए आप पिछले लास्ट वीडियो देखिए, उसमें थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ में इसको और ज़्यादा डिटेल में डिस्कस किया। यहाँ पे हमने उतना नहीं लिया है क्योंकि हमें और कवर करना था Monera को, ठीक है। तो उसको भी उस वीडियो में आप जा कर के देख सकते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ा ऐसे ही संक्षिप्त में चीज़ें ली हैं, जैसे कि they are found at most harsh habitats. हमने पिछले लास्ट वीडियो में बताया था ये चीज़ कि ये बहुत ही बदतर से बदतर जगह पर हार्श हैबिटेट्स होते हैं जहाँ पर कोई भी ना रह पाए, ऐसे हैबिटेट्स में ये पाए जाते हैं। जैसे कि हेलोफाइल्स एक्सट्रीम सॉल्टी एरियाज में, जैसे कि हेलोफाइल्स, हॉट स्प्रिंग्स, थर्मोएसिडोफाइल्स और मार्सी एरियाज यानी मिथेनोजेंस, ठीक है। मार्सी एरियाज में मिथेनोजेंस पाए जाते हैं, हॉट स्प्रिंग्स हो गई या एसिड रिच एनवायरनमेंट हो गया, वहाँ पर थर्मोएसिडोफाइल्स पाए जाते हैं और एक्सट्रीम सॉल्टी एरियाज में हेलोफाइल्स पाए जाते हैं। उसके बाद बात आती है use of archaebacteria. Archaebacteria का हम हमारे दृष्टिकोण से क्या यूज हो सकता है, तो पहला तो है employed in the production of gobar gas from dung, ठीक है। जो कैटल डंग होता है उसका इस्तेमाल गोबर गैस प्लांट में किया जाता है और वहाँ पर उस कैटल डंग में ही मिथेनोबैक्टीरियम या आर्की बैक्टीरियम होते हैं जो मीथेन गैस का प्रोडक्शन करते हैं और उस, उसी गैस का इस्तेमाल फिर बायोफ्यूल के रूप में किया जाता है, ठीक है। तो in ruminants they cause fermentation of cellulose. वही रूमिनेंट्स की बात है, कैटल्स को रूमिनेंट्स होते हैं जिनमें एक स्पेशल टाइप का इंटेस्टाइन या फिर डाइजेस्टिव ऑर्गन पाया जाता है जिसे कहते हैं रूमेन, ठीक है। और रूमेन होने की वजह से उन्हें रूमिनेंट्स बोला गया है। तो उनके अंदर ये बैक्टीरिया पाए जाते हैं, कौन से, मिथेनोजेंस या मिथेनोबैक्टीरियम, जो कि क्या करते हैं, सेलुलोज का फर्मेंटेशन करते हैं। सेलुलोज के फर्मेंटेशन से ये मीथेन का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। तो ये दो यूज हैं आर्की बैक्टीरिया के।
चलिए आगे चलते हैं। अब आगे बात करते हैं हम you bacteria की। You bacteria के अंदर भी छोटे-छोटे ग्रुप्स में इसको डिवाइड किया गया है, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और फिर उसके बाद एक्टिनोमाइसिटीज, माइकोप्लाज्मा एंड रिकेट्सिया। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बैक्टीरिया के बारे में बात करेंगे। यहाँ सबसे पहला पॉइंट आता है Antonie van Leeuwenhoek 1676 discovered bacteria in pond water and tartar scraped from teeth and called them as animalcules. Antonie van Leeuwenhoek ने सेवन, अ, 1676 में सबसे पहले इनको डिस्कवर किया था पॉन्ड वाटर से और इसके अलावा अपने दांतों की मैल से, ठीक है, उन्होंने अपने दांतों का मैल जो था उसको स्क्रैप किया या खुरचा और उसमें इनको डिस्कवर किया और इनको नाम दिया था एनिमल क्यूल्स, यानी इसका मीन होता है लिटिल एनिमल्स, ठीक है। उसके बाद बात आती है they have following important characters. इनके इंपॉर्टेंट करेक्टर्स की बात करें you bacteria की या बैक्टीरिया की, तो ये यूनिसेलुलर होते हैं, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया की तरह ये भी यूनिसेलुलर है। Cell wall is made up of murein और पेप्टिडोग्लाइकन। बहुत ही इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स है कि इनकी जो सेल वॉल होती है वो म्यूरिन या फिर पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है। लैक ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इनमें भी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं पाया जाता है। नंबर फोर्थ है contains an extra chromosomal self replicating circular naked D S D N A is called plasmid. बहुत ही इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स, ये आपका ट्वेल्थ क्लास में बहुत हेल्प करेगा कि इनमें एक प्लाज्मिड नाम का स्ट्रक्चर पाया जाता है जो कि क्या है, एक extra chromosomal self replicating circular naked double stranded D N A है। एक प्रकार का डीएनए ही है, लेकिन कैसा है, इनके, इनका जो क्रोमोजोम होता है उससे थोड़ा सा अलग होता है, ठीक है। और इनमें ये पाया जाता है, इनमें एक हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, किसी बैक्टीरिया में एक ही होता है, किसी में इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, उसको प्लाज्मिड बोलते हैं। वो क्या है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, सर्कुलर है, नेक्ड है और डबल स्टैंडर्ड है, ठीक है, बट एक्स्ट्रा क्रोमोजोमल है, क्रोमोजोमल नहीं है। नेक्स्ट नंबर फिफ्थ आता है sap vacuoles are absent. Sap vacuoles यानी ऐसी वैक्यूल्स जिनमें सेल का सैप भरा होता है, ठीक है, वो एब्सेंट होती हैं, बट गैस वैक्यूल्स में भी प्रेजेंट। इनमें गैस वैक्यूल्स जो होती हैं वो प्रेजेंट हो सकती हैं। नंबर सिक्स आता है mostly bacteria are heterotrophic but some bacteria may be photoautotrophic and chemoautotrophic, ठीक है, ये हेटरोट्रॉफिक होते हैं मोस्टली, बट कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो फोटो ऑटोट्रॉफिक या कीमो ऑटोट्रॉफिक हो सकती हैं, ठीक है। फोटो ऑटोट्रॉफिक यानी वो लाइट से अपना फूड प्रिपेयर कर सके, कीमो ऑटोट्रॉफिक मतलब अपना कुछ केमिकल्स को डिकम्पोज करके उनसे अपना फूड ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है photo autotrophic bacteria contain bacteriochlorophyll instead of true chlorophyll, ठीक है। फोटो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया अपना फूड इसलिए प्रिपेयर कर पाते हैं क्योंकि उनमें बैक्टीरियोक्लोरोफिल पाया जाता है। और बैक्टीरियोक्लोरोफिल अलग तरह का क्लोरोफिल होता है थोड़ा सा, जो कि ट्रू क्लोरोफिल यानी जो प्लांट्स में जो क्लोरोफिल पाया जाता है उससे थोड़ा अलग होता है। क्यों? क्योंकि इसकी वेवलेंथ कम होती है। नेक्स्ट नंबर सेवन आता है major method of reproduction in bacterias binary fission. Major method of reproduction, इनमें जो रिप्रोडक्शन का जो मेजर मेजर मेथड है यानी मेजर मेजरली ये बाइनरी फिजन द्वारा रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, मेन ये बात है। ओके, नेक्स्ट नंबर एट आता है flagella whenever present are made up of single strand. Flagella जब भी बनता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम ब्लू ग्रीन एल्गी या साइनोबैक्टीरिया की बात करते हैं, ठीक है। तो जो इनके इम्पोर्टेंट करेक्टर्स के बारे में बात करें तो सबसे पहला पॉइंट आता है they are photosynthetic, ठीक है। ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, इसका मतलब अपना फूड खुद से प्रिपेयर करने के अंदर इनके अंदर क्षमता होती है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर टू आता है they are found in all types of environment such as fresh water, sea water, salt marshes, moist rocks, tree trunks, moist soils, hot springs and frozen waters, ठीक है। यानी ये हर जगह हर टाइप के एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने की कैपेबिलिटी रखते हैं। जैसे कि फ्रेश वाटर में भी ये पाए जाते हैं, सी वाटर में भी, सॉल्ट मार्सेज जो होते हैं यानी कि जो सॉल्ट वाले जो दलदल होते हैं उनमें, मॉइस्ट रॉक्स जो नम चट्टानें होती हैं वहाँ पर, tree trunks, moist soils, hot springs and frozen waters, इन सभी जगहों पर ये आपको मिलेंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है कि ये कैसे होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं बैक्टीरियाज की तरह ही, कॉलोनी बनाकर रहते हैं या फिर फिलामेंटस होते हैं, ठीक है। नंबर फोर्थ आता है cell wall possesses an outer sheath which is jelly like, slimy and muci mucilaginous, ठीक है। इनके पास सेल वॉल होती है बट उसके बाहर की ओर एक और शीथ होती है जो कि कैसी होती है, जेली लाइक होती है, स्लाइमी एंड म्यूसिलेजिनस, यानी चिपचिपी, चिकनी और कैसी जेल के समान दिखाई देती है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर फाइव फिफ्थ आता है they also lack mitochondria, true vacuoles, endoplasmic reticulum, यानी जो मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल्स होते हैं वो इनमें नहीं पाए जाते हैं। नंबर सिक्स आता है There is no membrane bound chloroplast. Membrane bound chloroplast भी इनमें नहीं पाया जाता है, बट या सो फोटोसिंथेटिक लैमेली और thylakoids are usually distributed in the cytoplasm is called chromoplast. देखो क्लोरोप्लास्ट तो नहीं पाया जाता, मेम्ब्रेन बाउंड क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता, बट क्लोरोप्लास्ट के जो कंटेंट होते हैं जैसे थाइलेकॉइड या लैमेली हो गए, वो इनके साइटोप्लाज्म में ही डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं, ठीक है, फैले रहते हैं, स्कैटर्ड रहते हैं, और उनको फिर हम क्या बोलते हैं, क्रोमोप्लास्ट बोलते हैं, ठीक है। तो इनमें फिर जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस है वो क्रोमोप्लास्ट में होती है, ना कि क्लोरोप्लास्ट में। नेक्स्ट नंबर सेवन आता है फ्लैजिला आर एब्सेंट। फ्लैजिला जो होता है इनमें एब्सेंट होता है। और नंबर एट है reserve food is in the form of cyanophycean starch. एक प्रकार का स्टार्च होता है, उस रिजर्व फूड उसके फॉर्म में इनमें स्टोर्ड रहता है, ठीक है। तो ये तो हुआ ब्लू ग्रीन एल्गी या साइनोबैक्टीरिया की बात। नेक्स्ट आगे चलते हैं। आगे अब अगर हम बात करें तो आते हैं अदर मोनेरन्स, यानी कुछ और मोनेरन्स की बात की जाए तो सबसे पहले आता है माइकोप्लाज्मा, ठीक है। माइकोप्लाज्मा सेल वॉल लेस होते हैं, यानी इनमें सेल वॉल नहीं पाई जाती है, ठीक है। ऐसे मोनेरन्स हैं, फर्स्ट आपने अब तक इतने देखे सब में सेल वॉल थी, बट एक ऐसे मोनेरन हैं जिनमें सेल वॉल नहीं पाई जाती है। Also called as P P L O, pleuro pneumonia like organisms, ठीक है। पीपो पी पी एल ओ कहा जाता है इनको commonly, pleuro pneumonia like organisms, क्योंकि ये निमोनिया जैसी डिजीज़ कॉज करते हैं इसलिए। स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स हैं ये, जो कि about zero point one micrometer in diameter होते हैं, ठीक है, मतलब 0.1 तक हो सकते हैं डायमीटर में, और स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है ये। उसके बाद माइकोप्लाज्मा के बाद बात आती है आपकी एक्टिनोमाइसिटीज़ की। तो एक्टिनोमाइसिटीज़ जो हैं, यहाँ पर पहले ही क्लियर कर दूंगा कि ये फंजाई और बैक्टीरिया के बीच की एक तरह से कनेक्टिव लिंक है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों के करेक्टरिस्टिक्स को पजेस करते हैं, दोनों के करेक्टरिस्टिक्स इनमें पाए जाते हैं। जैसे members of gram positive anaerobic bacteria हैं ये, फिलामेंटस एंड ब्रांचिंग ग्रोथ करते हैं, फॉर्म्स एंड एक्सटेंसिव कॉलोनी और माइसीलियम। देखो माइसीलियम कौन फॉर्म करता है, फंजाई करते हैं, बैक्टीरिया तो नहीं करते ना। कॉलोनी जो है वो बैक्टीरिया फॉर्म करते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ समझ में आ रहा है ना यहाँ पे। उसके बाद ग्राम पॉजिटिव या एनारोबिक होते हैं। नेक्स्ट है डीकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर। देखो भाई डीकम्पोज करते हैं ऑर्गेनिक मैटर को, और कहाँ मिलेंगे आपको, found in silos, corn mills etcetera, इन जगहों पर मिलते हैं जहाँ पर ऑर्गेनिक मैटर मिलता हो, और ये इसको डीकम्पोज करने का काम करते हैं, ठीक है। कुछ एक्टिनोमाइसिटीज का इस्तेमाल आपका जो एंटीबायोटिक्स होते हैं उनके प्रोडक्शन में भी किया जाता है। नेक्स्ट आता है रिकेट्सिया। रिकेट्सिया क्या है? Small aerobic gram negative bacterias हैं ये, ठीक है। Can grow in low level of nutrients. इनको थोड़ा सा अलग क्यों दिखाया यहाँ पर, क्योंकि ये बहुत लो लेवल न्यूट्रिएंट्स में भी ग्रो करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, ठीक है। उसके बाद लॉन्ग जनरेशन टाइम, जो जनरेशन टाइम है यानी जो डबलिंग टाइम, जनरेशन टाइम का मतलब होता है डबलिंग टाइम। एक सेल है ये बैक्टीरिया की, इसको इसके दो सेल में डिवाइड होने के, मतलब एक सेल से दो सेल के बनने में जितना टाइम लगता है उसको कहते हैं generation time. Responsible for Rocky Mountain fever, ठीक है। रॉकी माउंटेन फीवर होता है एक जो टिक बॉर्न डिजीज है, फीवर होता है एक प्रकार का, और जो किससे फैलता है, रिकेट्सिया रिकेट्सी नाम के एक बैक्टीरिया से जो इसी ग्रुप के अंदर आते हैं, ठीक है। तो ये था कंप्लीट Monera kingdom. इसके बाद अगला जो lecture होगा या अगला जो lecture होगा उसमें हम प्रोटिस्टा को ही लेंगे, बट बैक्टीरिया को डिफरेंशियली, ठीक है। बैक्टीरिया के बारे में और बहुत अभी इसमें इसमें इतना कम्प्लीटली हमने पूरा डिस्कस नहीं कर पाया बैक्टीरिया के सभी सभी स्ट्रक्चर किस तरह से वो शेप होता है, साइज क्या होता है, रिप्रोडक्शन किस तरह से करते हैं, न्यूट्रिशन किस तरह से करते हैं, क्या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है बैक्टीरिया का, तो उसको हम एक अलग में लेंगे, अलग वीडियो में लेंगे जो कि इलेवेंथ क्लास और नीट एस्पिरेंट्स दोनों की हेल्प करेगा। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर।